One of my friends has asked that Shreem Bij Mantra rises water element in the body. He is right. आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। श्रीम का अभी ये एक क्वेश्चन और भी आया है कि आप प्लीज़ एक मित्र ने पूछा है, एक मित्र ने बात की है, अपनी अपनी इच्छा ज़ाहिर की है और ये कह लीजिए कि आनंद हो को ऐसे प्रश्न मिलते रहें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद है। आप साधक जन जुड़े हैं, आप अपने जीवन में उच्चता पाएं, प्रतिष्ठा पाएं, अपनी साधना की उच्चतम परिस्थितियों तक पहुंचे। मे यू राइज. आनंद हो का अर्थ ही ये है कि may you be in the joy and everybody has a right to be in the joy, right? So sadhana gives you the ultimate and utmost joy. ये आनंद वह ही प्राप्त कर सकता है जो इस साधना पथ पर चल सकता है। अब मित्रों, प्रश्न ये है कि क्या जो मंत्र है श्रीम बीज मंत्र, वह कफ तत्व को बढ़ाता है, वाटर एलिमेंट को बढ़ाता है? तो इसके बारे में डिटेल्ड वीडियो तो मैं जरूर दूंगा, डेफिनेटली दूंगा, क्योंकि आ, सब जो मंत्र हैं, बीज मंत्र हैं, उनकी जो व्हाट यू कॉल दिस तत्व है, उसके बारे में हम अलग से वीडियोस हर बीज मंत्र की आपको देने वाले हैं। तो जुड़े रहिए और इन वीडियोस को शेयर भी कीजिए, आप आनंद हो को सपोर्ट भी कीजिए, जो साधक जन लोग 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 जो इनसे अछूते हैं उन तक जरूर पहुंचाएं। तो मित्रों, पहले the question was that does the Shreem Bij Mantra rises water element and creates a lot of kapha? Yes. प्रवृत्ति, जब मैं तत्व की बात करता हूं, जब मैं ये बात करता हूं कि क्या आप अपने तत्व को जानते हैं, जब मैं ये बात करता हूं कि आप क्या अपने तत्व के अनुसार मंत्र का अनुसरण कर रहे हैं, क्या अपने तत्व के अनुसार आपने उस बीज मंत्र को चुना है या उस इष्ट को चुना है, या फिर आप, आपके तत्व के अनुसार आप अपनी सबकॉन्शियस की ऊर्जा को क्लेंज कर रहे हैं कि उसे और ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपनी मानसिक स्थिति को और ज़्यादा डिस्टर्ब कर रहे हैं। जैसे मैंने बात की पहले भी कि अगर आपके पास अग्नि ज़्यादा है, मित्र ने सवाल भी पूछा है, अब डेफिनेटली मैं उसके बारे में वीडियो दूंगा कि अग्नि तत्व को बैलेंस कैसे करें। अगर आप मान लीजिए अग्नि तत्व वाले हैं और अग्नि आपके अंदर पहले ही बहुत ज़्यादा प्रचलित है और उस ऊपर से आपने अग्नि का कर लिया, इसी प्रकार से अगर आप कफ प्रवृत्ति वाले हैं, अग्नि का अर्थ है पित्त प्रवृत्ति, ठीक है, वैसे ही आप अगर कफ प्रवृत्ति वाले हैं तो कफ प्रवृत्ति वाले व्यक्ति अगर श्रीम करेंगे, कफ प्रवृत्ति का अर्थ क्या है, कफ का कारण क्या होता है, बॉडी में कफ कब बनती है, सबसे पहले तो यह जानना जरूरी है। कफ पित्त के कारण बनती है, कफ कभी वाटर के कारण नहीं बनती, वाटर उसमें कंट्रीब्यूट करता है।
जब बॉडी में जो कफ बनती है वह पित्त के कारण बनती है। जब भी पित्त इंबैलेंस हो जाती है तो वह कफ बनाना शुरू कर देती है। यह भी एक फैक्ट है। तो श्रीम बीज मंत्र आपके अंदर वाटर एलिमेंट बढ़ाता है। वाटर एलिमेंट क्या है? वाटर एलिमेंट ठंडा है। अब पित्त के कारण कफ बनी है, कफ ठंडी हो जाती है, पित्त का ही बिगड़ा हुआ रूप कफ है और वह कफ बिना पानी के तो बन नहीं सकती। अब उसी प्रकार से अगर आपके अंदर पहले से वाटर एलिमेंट ज्यादा है, आप कभी देखिए जो बहुत इमोशनल लोग होते हैं उनका चंद्र स्वर ज्यादा चलता है। जो बहुत इमोशनल लोग होते हैं वह जल तत्व के ही होते हैं। जो इमोशनल लोग बहुत ज्यादा होते हैं, जो कभी किसी बात को, छोटी सी बात को भी अपने मन में ले लेते हैं, जो कभी किसी से डिटैच होने से हजार बार सोचते हैं, वह जल तत्व वाले ही होते हैं। अग्नि तत्व वाले तो निकल जाते हैं। मैंने वायु तत्व, अग्नि तत्व, जल तत्व, आकाश तत्व, इसके बारे में वीडियोस दी हैं, जरूर देखें। तो जिस प्रकार का आपका तत्व है, अगर आपके अंदर ऑलरेडी कफ बनती है तो आप श्रीम बीज मंत्र ना करें। Do not do श्रीम बीज मंत्रा if you are a cough patient और you are prone to cough. अगर आप, आपको बहुत जल्दी कफ बन जाती है, ठंड बहुत जल्दी लग जाती है, तो श्रीम बीज मंत्र ठंडा है, वह आपके अंदर ठंडक देता है। इसका तत्व जल है। डिटेल में हम फिर बात करेंगे। इसका तत्व जल है। जल क्यों है, इसका कारण क्या है, इसका लक्ष्मी से क्या संबंध है, चंद्र से क्या संबंध है। जब श्रीम के तत्वों के बारे में बात करेंगे और श्रीम की कलाओं के बारे में भी बात करेंगे, कैसे श्रीम श्राम बनने के बाद कुछ और हो जाता है और श्रम बनने के बाद कुछ और हो, जा, हो जाता है। कैसे क्लीम, ये बहुत बड़ा टॉपिक है जिस पे कोई बोलता ही नहीं है। क्लीम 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 जप रहे हैं। आपको पता है क्लीम की भी कलाएं होती हैं, क्लाम क्लीम क्लॉम क्लम क्लुम, यह भी कलाएं हैं। जैसे रा, राम ह्रीम ह्रेम हैम हरम रह, है ना, वैसे ही श्राम श्रीम श्रेम शम शौम श्रह, इस तरह से भी मंत्र हैं, है ना। तो वह भी आपको बताया जाएगा, वह हर एक हर एक वर्ड का आपको जल्द ही इसके बारे में समझाया जाएगा। परंतु जो मैं कहना चाहता हूं वो ये है कि अगर आपके अंदर कफ ज्यादा बनती है तो श्रीम अकेला ना करें। मैं ये नहीं कहता कि आप श्रीम ना करें, आप कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। श्रीम का बैलेंसर मुख्य रूप से ह्रीम माना जाता है और ह्रीम का बैलेंसर मुख्य रूप से श्रीम माना जाता है।
ठीक है? क्यों? क्योंकि ह्रीम सूर्य है और श्रीम चंद्र है। भुवनेश्वरी सूर्य तत्व ही है, गायत्री सूर्य तत्व ही है, हरीम सूर्य तत्व ही है, और वैसे ही श्रीम, महामृत्युंजय, विष्णु मंत्र, ये चंद्र तत्व ही हैं। इनका संबंध आपकी बॉडी की कफ से ही है, आपके बॉडी के जो फ्लूइड्स भी हैं, अगर आपका वीर्य भी है वह कफ का ही प्रतीक है कहीं ना कहीं, है ना। और उसी प्रकार से आप अगर इसके बैलेंसर की बात करें तो अग्नि का बैलेंसर जल ही होता है। अगर अग्नि को वायु दी जाए तो या तो वो अग्नि मंद पड़ जाती है, और मंद पड़ने के बाद में वह क्या होता है, वह धुआं करती है। और उसी प्रकार से बहुत अधिक जल भी दे दिया जाए, जल का भी छींटा ही दिया जाता है, तो उसी प्रकार से जल का बैलेंसर कौन है? अग्नि। अग्नि का बैलेंसर कौन है? है ना, आ, जल। और जल मान लीजिए अग्नि को हम नहीं ला रहे, हम केवल जल को ला रहे हैं, तो उसका बैलेंसर कौन है? वायु। क्योंकि वायु के बिना जल अधूरा है। ऐसा नहीं है वायु के बिना अग्नि भी अधूरी है। तो इसलिए यह आप समझ के चलें कि जो बीज मंत्र आप कर रहे हैं, अगर आपके तत्व के अनुसार नहीं है तो आपके एलिमेंट को वो डिस्टर्ब करेगा। क्वेश्चन का जवाब यह है कि श्रीम का बीज मंत्र का जो नॉर्मल बैलेंसर है वो ह्रीम है। क्लीम भी कर सकते हैं और क्लीम का श्रीम भी हो सकता है। ये डिपेंड करता है हर व्यक्ति पे। देखिए आप, मैं आपको वीडियो जरूर दे रहा हूं, पर मैं आपको ये जरूर कहूंगा कि आप किसी कुशल इंसान से अपने तत्व, अपने नक्षत्र, अपने नक्षत्रों का इंटरचेंज ये जरूर करवा लें। मैं आपको नॉलेज सारी दे रहा हूं, परंतु उसमें ज्योतिष भी है, उसमें आपका तत्व भी है, आपका स्वयं का तत्व भी है। आप कैसे जानते हो कि आपके अग्नि तत्व जो है वो बढ़ा हुआ है और उसके साथ में वायु काम नहीं कर रही? अब वायु कितना काम कर रही है, कितना नहीं कर रही है, वह आपके नक्षत्र ही बताएंगे, आपके एनर्जी सेंटर्स ही बताएंगे। तो वह चेक करना भी बहुत जरूरी होता है मित्र। तो इसलिए नॉर्मली आप श्रीम के साथ ह्रीम कर सकते हैं। श्रीम, ह्रीम, क्लीम तो सर्वसुलभ है, सभी कर सकते हैं, क्योंकि ये तीनों अपने आप को बैलेंस कर लेते हैं।